सब्सक्राइब आप लोगों को अपने इस चैनल सब्सक्राइब बैटे की बात कर रहे हैं वो है पहलोग्राम के कितने चाइल्ड हुए से त्री चाइल्स जिसमें से पहले का नेम था रेक्टेंगल, दूसरा है रोमबस, तीसरा है स्क्वायर, रेक्टेंगल को रेड़ी हम पिछले वीडियो में डिस्स कर चुके हैं इसकी प्रोपरिटी अब आज हम डिस्स करेंगे रोमबस की प्रोपरिटी को, clear friends तो वीडियो आपने नहीं देखा है तो पहले प्ली लिस्स में जाके उसे ज़रूर चेक कर लेजेगे और हाँ, फर्स्टाइम अगर अपने इस चैनल पर आए हैं तो पहले तो आप सब्स्क्राइब कीजिए बेल आइकन क्लिक करके नोटिफिकेशन उन कीजिए देन उसके बाद वीडियो कंटिडू करीजिए चलो बिना टाइम बेस करते हुए हम चलते हैं सैकिंड बच्चे के बारे में डिस्स करते हैं पहलोग्राम के रोमबस की अच्छा क्यों बोलना हो इसका क्योंकि गनाम का अगर ये बच्चा है मतलब इनकी सारी प्रोपोरिटी को फुल्फिल करें भाएँ पहलोग्राम में अगर कोई प्रोपोरटी बनाई है तो उसका अदिकार प्रोंबस का अधिकार इसके ऊपर होगा it means all genetic symptoms have rhombus okay now come on rhombus rhombus का diagram हम ले लेते हैं like this I am sure यह अच्छा से clear हो रहा होगा rhombus okay इसमें क्या होता है इसकी definition अगर हम ले definition में आप लखेंगे because यह parallelogram का बच्चा है तो उसकी नेम से ही चलेंगे a parallelogram in which all sides are equal that's called rhombus okay it means a parallelogram in which all sides are equal all sides means देखेंगे आप इसका नेम दीदी जिए a b c and d so in quadrilateral in parallelogram a b c d we can say that a b is equal to b c is equal to c d is equal to a d all sides are equal आपस में सारी sides equal होतनी okay अगर मैं इसकी प्रोपरिटी की बात हो if I am talking about properties of rhombus then rhombus की प्रोपरिटी में सबसे पहला point यह लेंगे कि rhombus rhombus is a parallelogram it means rhombus have all properties of parallelogram rhombus have all properties of parallelogram ठीक है parallelogram की जो भी properties होती ही सारी लिखता है रखता है second all sides are equal इसकी अपनी यह quality होगी इसकी सारी sides आपस में प्रोपरिटी जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा है next diagonals पहलो ग्राम के diagonal bisect करते हैं यह conditional diagonals are bisect each other at right angle okay diagonals are bisect each other at right angle यह diagonal AC और दूसरा diagonal BD इसको 90 पे cut करेगा okay AC is perpendicular on BD ठीक है और यह intersecting point हो गया आपका और किस पे right angle पे bisect कर रहा है okay I am sure this one is clear next fifth property ले लो या fifth में ले लो आपका इसका area अगर मैं find out करू area so area मैं वे लूंगा half into product of diagonals product of diagonals so diagonals में क्या जाएंगे half into diagonals AC and diagonal BD यह दोनों आपस में product income हो जाएगा clear और तो शायद कोई property रह नहीं कहिए इसकी yes complete so this is the rhombus जो कि पैलोग्राम का बच्चा है पैलोग्राम को बच्चा है इस में पैलोग्राम की सारी property को fulfill कर रहा है okay so कैसा लगा यह video आप जरूर मुझे बताएगा पसंद आए तो like जरूर कीजिए और अपने friends को share भी कीजिए clear next पैलोग्राम के तीसरे बच्चे को हम डिसेस करेंगे अगले वीडियो में वो है आपका I'm sure you know सबकार लाड़ा कौन है square okay thank you all हुआ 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 हुआ